मार्केट से अगर हम milkmaid लेकर आते हैं तो छोटा से छोटा टिन भी अगर हम ख़रीदते हैं तो डेढ़ सौ से दो सौ रुपये उसकी कॉस्ट होती है। तो अभी जब फेस्टिव सीज़न आ रहा है तो हमें बहुत सारी मिठाइयाँ अगर इजी क्विक तरीके से बनानी है और उनमें बहुत ही रिच फ्लेवर देना है तो सबसे ज़्यादा चाहिए हमको milkmaid. तो वही milkmaid बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट और कई गुना उससे बेहतर कहूँगी मैं, और वैसा ही बिल्कुल टेक्सचर आप घर पे बना ले तो आपका काम कितना आसान हो जाएगा। बहुत ही स्मूथ सा ये milkmaid हमने बनाकर तैयार किया है।
Hey guys, welcome back to my channel Mehakta Zayka, जहां बनती है easy quick and healthy recipes. और आपने अब तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज सबसे पहले सब्सक्राइब करके नीचे लगा बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए, तभी तो आप देख पाएंगे easy quick and healthy recipe.
तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ हाफ लीटर Milk मैंने लिया है, ये फुल फैट Milk है। अगर आपके पास फुल फैट Milk ना अवेलेबल हो तो आप डेली रूटीन में जो भी दूध यूज़ करते हैं, जो भी दूध पीते हैं, वो आप ले सकते हैं इसमें। तो यहाँ मैंने इसको कम से कम पंद्रह मिनट के लिए इस दूध को उबाला है। आप अपने दूध की कंसिस्टेंसी देख लीजिए। फिर यहाँ मैंने हाफ लीटर दूध में ग्राम से देखा जाए तो 200 ग्राम चीनी या फिर थ्री फोर्थ बाउल लिया है। तो आप अपने इसमें थोड़ा सा स्वीट होता है milkmaid, तो इस मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा और उसके लिए आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। इसे हमें अच्छे से उबालना है, बहुत अच्छे से इसको उबालेंगे। जितना अच्छा उबलेगा वैसा ही आपका अच्छा सा milkmaid बनेगा। और अगर आपका दूध पतला है तो उसको आपको थोड़ी ज़्यादा देर के लिए उसको बॉईल करना है और गाढ़ा होने देना है। यहाँ मैंने इसे उबलने के लिए Sugar डाल के हमें इसे उबालना है। मैंने कुछ देर के लिए पहले उबाला था दस पंद्रह मिनट के लिए, फिर थोड़ा सा गाढ़ा बनाने के बाद में Sugar ऐड करके फिर इसको उबाला है मैंने। ये देखिए गाढ़ा सा इसका क्रीमी सा टेक्सचर हो गया है Milk का। Milkmaid हमारे लिए बहुत सारी चीज़ों में यूज़ आता है। नारियल के लड्डू कह लो, सवैयाँ कह लो या फिर खीर कह लो, किसी में भी मिला लो, आपका काम आसान हो जाता है और उसमें आपको Sugar ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फेस्टिव सीज़न में एक बार आप बना के रख लो तो एक महीने तक आप जितनी भी मिठाइयाँ बनाना चाहो, बहुत सारी ऐसी इजी एंड क्विक रेसिपीज़ मैंने डाल रखी है अपनी चैनल पे। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में देख दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। कोकोनट के बहुत ही क्विक लड्डू बनाए हैं मैंने, बहुत ही अच्छे स्नो बॉल्स बनाए हैं, तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा।
ये दूध हमारा उबलकर तैयार हो गया है, लगभग उबल गया है। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम क्रीमी हो गई है, गाढ़ापन आ गया है। दूध को हैवी बॉटम पैन में ही उबालें ताकि तले में चिपके ना और उसको हिलाते रहें। यहाँ मैं आपको दो सीक्रेट टिप्स बताने वाली हूँ, तो आप वीडियो देखिएगा एंड तक कि अगर आपका milkmaid आप बनाते हैं तो किन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट मार्केट जैसा milkmaid बनेगा। ये देखिए दूध बिल्कुल आधा रह गया है। अब इस स्टेज, इसी स्टेज पे हमने यहाँ ऐड किया है वन फोर्थ या कह लें एक pinch के आसपास बेकिंग सोडा। जी हाँ, बेकिंग सोडा यहाँ ऐड करना है, ये ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं हो कि आप बेकिंग सोडा की जगह बेकिंग पाउडर डाल दें। यहाँ बेकिंग सोडा ऐड किया है मैंने, जो अपना नाश्ते में डलता है वही वाला है। देखिए ये जैसे ही हमने बेकिंग सोडा डाला है, इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप, बिल्कुल फ्रॉदी हो गया है। ये देखिए, ये हमारा यही वो स्टेज है, milkmaid बनकर तैयार हो रहा है। फिर हमें इसको उबालना है। थोड़ा सा इसको उबाला है मैंने, ये बिल्कुल लास्ट स्टेज पे मैंने किया है और कुछ सेकंड्स के लिए इसको करा है। और फ्रॉदी अगर हो गया है तो आप नॉब ऑफ कर दीजिए, या फिर आप कर सकते हैं बॉयल Milk जब लास्ट स्टेज पे गैस ऑफ करके फिर ये pinch ऑफ सोडा आप इसमें ऐड कर दीजिए और इसे रेगुलर हिलाते रहें। ये देखिए बिल्कुल फ्रॉदी हो गया है, कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप, बिल्कुल मार्केट जैसा दिख रहा है ना। अब जो मैं दो टिप्स की बात कर रही थी ना, दो टिप्स ये हैं कि अगर आपका condensed milk थोड़ा गाढ़ा हो जाता है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप उसमें थोड़ा सा Milk ऐड करके एक बॉयल ले लीजिए तो बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी हो जाएगी। ये देखिए गैस ऑफ है मेरा और फिर मैंने इसको लगातार हिलाती रही हूँ। और ये देखिए बिल्कुल कैसा ये स्पून पे, स्पैचुला पे बिल्कुल देखिए पूरा लिपटा हुआ सा दिख रहा है ना, तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो लीजिए हमारा एकदम क्रीमी सा milkmaid बनकर तैयार हुआ है। और अगर आपका milkmaid थोड़ा सा ग्रेनी सा हो जाता है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, उसे लास्ट में आप ग्राइंडर में घुमा सकते हैं। ठंडा हो जाने के बाद इसे हम एक एयर टाइट के या ग्लास के कंटेनर में स्टोर कर देंगे। तो देखिए कितना स्मूथ और क्रीमी हमारा Condensed milk बनकर तैयार कर लिया ना अपने मिनटों में। तो जल्दी जल्दी से आप भी इस फेस्टिव सीज़न पे ज़रूर से ट्राई कीजिए, बिल्कुल मार्केट जैसा और उससे भी बहुत टेस्टी आपका milkmaid बनकर तैयार हो जाएगा। फिर उसके साथ आप लड्डू बनाइए, उसके साथ आप जो मन चाहे बेकिंग में यूज़ कीजिए, जैसा आप चाहें यूज़ कीजिए और जल्दी जल्दी से बनाकर अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर से शेयर करना ना भूलें। फिर से मिलते हैं नए वीडियो में नई एंड यूनिक यूज़फुल रेसिपी के साथ। और अगर आज आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो महकता ज़ायका को जल्दी से कर दीजिए फ्री में सब्सक्राइब और कर दीजिए लाइक शेयर।